आपका स्वागत है अपनी यूटूब चैनल पर आज हम 4 जनवरी को हुए सीड़े 2021 पेपर 1 के फुल 30 कोश्चन एवियस के करेंगे तो आपका पहला कोश्चन आया था मगर मचमुक रूप से सिकारियों द्वारा मारे जाते हैं तो इसमें आपका option दूसरा सही हो जाएगा तो अच्छा के लिए for skin दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो को लाइक बे कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप इस यूटूब चैनल को विजिट करें इस यूटूब चैनल पर 2021 में हुए seated paper 1 और paper 2 के maximum सिफ्टों के solutions अल्रेडी प्रोवाइट कर दिये गए हैं आप इस यूटूब चैनल को विजिट करें और सभी सिफ्टों के solutions देख लीजिए आपका second question बोरा bulletinus चावल की एक समानी किसम है यह मुख्य रूप में मुख्य रूप से में पाया जाता है तो इसका option आपका पहला सही हो जाएगा आसाम आपका तीसरा question आया था सर्दियों में दादी नानी अकसर अपने परिजनों को सुखा पन से बचाने के लिए निमनलिखित के घोल का अपयोग करती है इन विन्टर्स, ग्रांड मदर्स ओफिन यूज आस सोलीशन आफ दा फॉलोविंग तो प्रोटेक्ट दा किन फ्रॉम ड्राइनिस तो तीसरे का option आपका दूसरा सही हो जाएगा गुलाबजर, गिल्सरी और नीभुकरस आपका फोर्थ कोश्चन, वै पच्ची जो किसी छोटे पेड़िया जाड़ी की साखा से लटकता हुआ भोसला बनाता है तो इसमें आपका option पहला सही हो जाएगा, सन बर्ड, सूर्य पच्ची, सन बर्ड आपका पाच्वा कोश्चन आया था, PNR on train ticket source, इसमें आपका option दूसरा सही हो जाएगा, ग्यात्री का नाम record आपका 6 कोश्चन आया था, इन मल्यानम, इन मल्यालम, mother's elder sister is called as मल्यालम में मा की बड़ी बेहन को क्या कहा जाता है तो इसमें आपका option पहला सही हो जाएगा, वली अम्मा आपका 7 कोश्चन, which one of the following places in केरला, निमने लिखित में से कौन सहसान केरल में है तो इसमें आपका option दूसरा सही हो जाएगा, खोजी कोड आपका 8 कोश्चन आया था, गाउं का नाम वहाँ उगने वाले कई खेजडी के पेडों से पड़ा है इस गाउं के लोग पौधे, पेडों और जानवरों का बहुत खयाल रखते हैं भारत में ये गाउं है, तो इसमें आपका option तीसरा सही हो जाएगा, राजस्तान में आपका 9 कोश्चन, दा हेड अफ़ा हर्ड ऑफ एलिफेंट इस हाथियों के जुंड का सिर है तो 9 कोश्चन, आपका दूसरा सही हो जाएगा, सबसे उमर दराज मादा हाती, oldest female elephant आपका 10 कोश्चन, कोटरी is made strong, मिटी के बटनों को मजबूत बनाया जाता है तो 10 कोश्चन आपका सही हो जाएगा, पहला, by baking, बेकर के आपका 11 कोश्चन, आपका दूसरा सही हो जाएगा, आपका 12 कोश्चन आया था identify the correct sequences of making chapati from wheat flour, यहू के आटे से चपाती बनाने का सही करम है तो आपका 12 कोश्चन सही हो जाएगा, पहला, आटे को घूत कर, आटे की छोटी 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 लोईया बना कर, लोईयों को बेल कर, आग पर पका लिजिए आपका 13 कोश्चन आया था feelings, भावनाय, आपका 14 कोश्चन, children who cannot speak and hear, they learn, जो बच्चे बोल और सुन नहीं सकते हैं, वे सीखते हैं, तो इसमें आपका पहला सही हो जाएगा, सांकेतिक भासा के माध्यम से, आपका 15 कोश्चन, which of the following is different from the others, निम्न लिखित में से कौन दूसरों से भिन है, तो फिप्टींथ में आपका option दूसरा सही हो जाएगा, पहाड, आपका 16 कोश्चन आया था, which of the following indicates the child-centered nature of environmental studies at primary level, निम्न लिखित में से कौन प्राथ में किस तरपर पार्या परन अध्यन की बाल के अंध्रित प् तो आपका 16 कोश्चन तीसरा सही हो जाएगा, A, B और C, इस्कूल में बच्चों के जीवन को इस्कूल के बाहर उनके जीवन से जुड़ा जाना चाहिए, रटने को हदो साहित करना और सीखने के लिए स्कूल, घर और समुदाय के बिच तीछ सीमाए होना आपका 17 कोश्चन आया था, निम्न लिखित में से कौन रात में के इस्तर पर पर्यवरण अध्यान का उदेश को उदेश हो सकता है, तो इसमें आपका उप्शन पहला सही हो जाएगा बच्चों को अपने सीखने पर शिंतन करने के लिए पुट्साहित करना, नया ज्यान उत्परन करने के लिए स्थान समय और सतंतरता देकर बच्चों को आतारशित करना, बच्चों को सीखने में पति भागियों के रूप में ब्रभार करना, ज्यान के एक निश्चित निका सभाई के रिसीवर के रूप में नहीं तो इसमें आपका पहला ऑप्षन सही हो जाए गाई ऑई और सी को आपका इटींद सावर अध्यान केसं मन्द में निम्निलिक्षत में से से कौन सा कथन सही है एटींद का आपका पहला सही हो जाएगा अच्छा तीसरे से पाच्वे तक पर्यावरण अध्यान एक विश्य की रूप में विज्ञान समाजिक विज्ञान और पर्यावरण सिच्छा की अफधार्णाओं और मुद्दों को एक ही करत करता है आपका फूर्थ बच्चों के लिए खुद को अभिव्यक्त करने के आफसर आपका 21st question विश्वन आफ फॉलोविंग थीम्स कंसिस्ट आफ सब थीम्स इन दस लेबस आफ इवियस अट प्राइमरी लेबिल निमनल लिखित में से किस विशय में प्राथमिक इस तर पर इवियस के प इवियस की प्रामाणिक और सार्फक सीख किसके माध्यम से दी जा सकती है तो आपका 22nd को ऑप्शन फॉर्थ करेक्ट हो जाएगा एबी और सी नरेटिव का था वास्तविक सम्वाद परियोगों की प्रक्रिया आपका 23rd question issues of theme travel can only be meaningful for the students यात्र विशय के मुद्धे कीवल छातरों के लिए सार्थक हो सकते हैं 23rd option आपका पहला सही हो जाएगा अगर मुद्धों पर बहस की जा सकती है आपका 24th question besides EBS textbook which one of the following may be a good resource of EBS learning EBS पार्थपस्तकों के अलावा EBS सीखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक अच्छा संसाधन हो सकता है 24th option आपका पहला सही हो जाएगा छेत्र और दोरा छेत्र भमड इसी छेत्र विसेस में घोम कर पता गरना आपका 25th question आपका सही हो जाएगा पहला ए बी और सी रोल प्ले छात्रों के बीच वास्ट विक समवाद पील्ड ट्रिप 26th question EBS textbook contain real stories, narratives and real events for the learning of EBS because EBS पार्ट पुस्तक में EBS सीखने के लिए वास्टविक भंडार, आख्यान और वास्टविक घटनाय सामिल हैं क्योंकि तो आपका 26th option 4th सही हो जाएगा A, B और C वे सुचना और जुकाओ के सम्रद्द स्रोत हैं वे चात्रों, सिखकों और समदाई को रेडित करते हैं वे हमें उन महनभवों को फिर से देखने का अवशर प्रदान कर सकते हैं जिनसे हम परचित हैं आपका 27th question For consolidating the learning of EBS, focus of assessment should be on EBS की सिच्छा को समेकित करने के लिए आतलन का focus किस पर होना चाहिए? 27th option आपका पहला सही हो जाएगा for learning सीखने के लिए आपका 28th question राजा एक EBS सिच्छा मुल्यांकान उप्तरण के रूप में उप्योग करता है जो लिखित से मौखिक से लेकर द्रश्च तक छात्रों के काम के सभी घटकों में उपलबदी मापदंड मानदंड को इसपस्ट रूप से इंगित करता है सिच्छक उप्योग कर रहा है तो 28th option आपका पहला सही हो जाएगा रूबिक्स आपका 29th self-assessment in EBS is EBS में स्वा मुल्यांकान है तो 29th option आपका पहला सही हो जाएगा A, B और C सीखने के रूप में आकल, सीखने के बारे में सीखना उपलब्दियों और सीखने के पाइडाम के बारे में निर्ण है आपका 30th question Learning of EBS is based on the principle of EBS का सीखना के सिधान पर आधारित है तो इसमें आप option पहला सही हो जाएगा सरल से जटिल की हो, simple to complex अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे यूटूब चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कामेंट करके बताएं अगर आप ऐसा करेंगे तो मेरा फॉस मोटिवेशन बढ़ेगा आज हम 4th जन्वरी को हुए C.TED 2021 पेपर 1 के फुल 30 questions CDP के कम्पलीट करेंगे दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो यूटूब चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो आपका पहला question आया था Which of the following is an example of the use of cross motor skills निमनलिकित में से कौन स्थूल motor causal के उप्योग का एक उधारण है तो आपका first option पहला सही हो जाएगा एक पैर पर संतुलन balancing on one foot दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो को लाइक दे कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप इस यूटूब चैनल को विजिट करें इस यूटूब चैनल पर 2021 में हुए seated paper one और paper two के maximum सिफ्टों के solutions already provide कर दिये गए हैं आप इस यूटूब चैनल को विजिट करें और सभी सिफ्टों के solutions देख लीजिए आपका second question आया था development changes are our result of विकास परिवर्तन का परिडाम है तो आपका second option पहला सही हो जाएगा on one sick और पर्या वरणी परिश्टियों का अनूठा संयोजन unique combination of genetic and environment circumstances आपका third question आया था the period from two years to six years is referred to as दो वर्स से छे वर्स की अवधी को कहा जाता है तो आपका third option दूसरा सही हो जाएगा प्रारंभिक बच्चपन early childhood आपका fourth question अजर्शन और रीजन वाला दिया गया था तो आपका अभिकतन दिया गया था सहरों में बच्चों का बहुत सारा खेल reality सोप पर अधारित होता है जो वे देखते हैं कारण दिया गया था इन दुनों परिवार और साथियों के अलावा मीडिया बच्चों के सामाजी करण का एक महत पूर माध्यम बनता जा रहा है तो आपका fourth option पहला सही हो जाएगा A और R दोनों सत्य हैं और R A की सही व्याख्या है आपका fifth question आया था which of the following factors are considered important by PRJ to facilitate learning PRJ द्वारा अधिगम को सुगम बनाने के लिए निम्न लिखित में से कौन से कारक महत पूर माने जाते हैं तो आपका fifth option दूसरा सही हो जाएगा first, second and third सिच्छक की गतिसीलिता विविद समग्रियों का प्रावधान मद इस्तरी नवीन अनभव प्रदान करना आपका sixth question आया था कि सवस्ता में बच्चे संसार के प्रति एक जीव व्यादी द्रश्टि को रखते हैं और मानते हैं प्रदों और पॉधों के साथ साथ चलते हुए बातलों और लड़कते पत्थरों के इरादे हो सकते हैं तो आपका sixth option दूसरा सही हो जाएगा पूर्व संचालन चरण प्री ओप्रेशनल स्टेज दोस्तों ये हिंदी गूगल ट्रांसलेटेड होती है इसलिए हिंदी काफी टाफ होती है तो मैं आपसे यही बोलूँगी कि इंगलिस को एक बारी जरूर पढ़ लिया करें आपका seventh question आया था Language plays an important role in the cognitive development of children in the theory of बच्चों के संग्यनात्मक विकास में भासा एक महतपुर भूमी का निभाती है तो आपका seventh option पहला सही हो जाएगा लेव वेगोट्सकी आपका eighth question आया था अकॉर्डिंग टो वेगोट्सकी children learn by वेगोट्सकी के अनुसार बच्चे सीखते हैं तो आपका eighth option दूसरा सही हो जाएगा साथियों के साथ बाच्चीत करके interaction with peers आपका ninth question आया था In a child centered classroom children बाल के अंदरित अच्छा में बच्चे तो आपका ninth option दूसरा correct हो जाएगा ज्यान के निर्माड में सक्री रूप से लगे होते हैं आपका tenth question आया था Which of the following is a correctly matched pair निम्न लिखित में से कौन सा सही सुमेलित युक्म है तो आपका tenth option दूसरा सही हो जाएगा Good boy, good girl orientation अच्छा होने से सुक्रती मिलती हैं आपका 11th question आया था In Harvard Gardner's theory, a person high on dash intelligence can recognize and be aware of the beauty of different species of flora and fauna Harvard Gardner के सिधानत में डेश बुद्धी पर उच्छे व्यक्ति वनस्पतियां और जीवों की विभिन प्रजातियों की पहचान सकता है और उससे अवगत हो सकता है प्रकृति वादी आपका 12th question आया था National Education Policy 2020 Recommends राश्ट्री सिच्छानीती 2020 की सिपारिस करती है तो आपका 12th option पहला सही हो जाएगा बहु भाशावाद Multilingualism आपका 13th question आया था एक सिच्छक ये धाड़ा रखता है की लड़के अधिक बुद्धिमान है और जोखिम लेने वाले होते है और लड़किया आग्यातारी और इमानदार होती है और उनके अनुसार विवहार करती है इसका एक उधारण है तो आपका 13th option पहला Correct हो जाएगा लिंग पूर्वाग रहे जेंडर बायस आपका 14th question Adjection and Reason वाला आया था आपका अभी कथन दिया गया था सिच्छकों को बच्चों का आकलन करने के लिए विविन प्रकार के आकलन उपकरणों और तकनीकों का उप्योग करना चाहिए करण दिया गया था कोई भी एकल मूल्यांकर उपकरण विकास के विविन चेत्रों में बच्चों की प्रगती और सीखने के बारे में जानकारी प्रदान करने में सच्छम नहीं है तो आपका 14th question पहला सही हो जाएगा A और R दोनों सत्य है और R A की सही व्याथ्ख्या है आपका 15th question आया था विच आप दा फॉलोविंग सुचुवेशन डेज नौट इलस्टरेट असिस्मेंट फॉर लर्निंग निमनले कितमे से कौन सी इस्थती सीखने के लिए आकलन को प्रदर्शित नहीं करती है तो आपका 15th option तीसरा सही हो जाएगा प्रदर्शित को बढ़ाने के लिए चात्रों के बीच लगातार तुलना की जाती है आप ये ध्यान जरूर दीजिएगा पूछा क्या गया है नहीं है या है क्यूंकि इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और कोश्चन गलत कराते हैं तो आप एक बारी अच्छे से पड़ी है और ध्यान दीजिए क्या पूछा गया है और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आपका सिक्स्टींद कोश्चन आया था इंक्लूजिव एटूकेशन रिक्वायर समा वेसी सिच्छा की अवशक्ता है तो आपका सिक्स्टींद का पहला सही हो जाएगा लचीला सिच्छा साथ फ्लیک्सिबल पेड़गोजीज आपका 17th question आया था Which of the following disability causes challenges in social communication निमनलिखित में से कौन सी विकलांगता सामाजिक संचार में चुनोतियों का करण बनती है तो आपका 17th question पहला सही हो जाएगा आत्म के इंदरित Autism आपका 18th question आया था Which of the following helps in inclusion of learners from disadvantages and deprived groups निमनलिखित में से कौन वंचित और वंचित समुहों के सिचार्थियों को सामिल करने में मदद करता है तो आपका 18th option पहला सही हो जाएगा विवित्ता पर विचार Consideration of diversity आपका 19th question आया था Provision of multiple modes of representation of content Will help in inclusion of समगरी के प्रतिनिधित के कई तरीकों के प्रावधान से निमनलिखित को सामिल करने में मदद मिलेगे तो आपका 19th option फोर्थ करेक्ट हो जाएगा First, Second, Third और Fourth स्रबड़ बाधित छात्र, दस्टी बाधित छात्र, सीखने की कटनाई का सामना करने वाले चात्र गतिमान कटनाईयों का सामना करने वाले छात्र आपका 20th question आया था विच आप दा फॉलोविंग इस आ करेक्ली मैस्ट पेयर आफ एपरॉप्रियेट अकॉमूडेशन स्ट्राटिजीज पॉर इंक्लूजन आफ सुरेंट्स विच स्पेसिफाइड डिसेबेलिटी निम्नलिकित में से कौन कौन सी विकलांगता निर्दिष्ट करने वाले छात्रों को सामिल करने के लिए उपयुक्त आवास रणनीतियों की एक सही सुमेलिक जोड़ी है तो आपका टॉंटिएथ का आप्शन पहला सही हो जाएगा डिस कैलकुलिया कैलकुलेटर का प्रवधान डिस कैलकुलिया प्रवीजन आफ कैलकुलेटर आपका टॉंटिएथ कोशन आया था इन अर्ली ग्रेट्स विच आपदा फॉलोविंग एप्प्रोच इस प्रफरेबल फॉर टीचिंग लर्निंग प्रारंबिक अच्छों में सिछण अधिकम प्रक्रिया के लिए निम्म लिखित में से कौन सदर्ष्ट को बहतर है तो आपका टॉंटिफर्स्ट का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा करके सीखना लर्निंग बाइ डूइंग आपका 22nd question अजर्शन और रीजन वाला दिया गया था तो आपका अभिकत्थन दिया गया था सीखने के लिए विद्याले के सामाजिक जीवन में भागिदारी महतपूर है सीखना आपका करण दिया गया था सीखना प्राथमिक रूप से एक सामाजिक गतिविधी है तो आपका 22nd option पहला सही हो जाएगा A और R दोनों सत्य हैं और R A की सही व्याख्या है आपका 23rd question दिया गया था Teachers can make classroom activities meaningful by सिच्छा कच्छा की गतिविधीयों को सार्थक बना सकते हैं तो आपका 23rd option 4th correct हो जाएगा उन्हें प्रामारिक संदर्व में इस्थित करना Situating them in an authentic concept आपका 24th question आया था Which of the following pedagogical practices are Does not contribute positively in teaching learning process निम लिखित में से कौन सी सेच्छे पद्दतियां सिच्छण अधिगम प्रक्रिया में सकारात्मक योगदान नहीं देती हैं तो आपका 24th option 4th correct हो जाएगा कठोर परिच्छा केंद्रित सिच्छण रड़नी तिया Visit exam centered teaching strategies आपका 25th question Agression and reason वाला आया था आपका अभी कथन दिया गया था एक सिच्छक को पढ़ाय जाने वाले विशेवस्तु को चातरों के दैनिक जीवन के अनभों से जोड़ना चाहिए कारण दिया गया था बच्छे जीवन के बहमूल अनभों के साथ विद्याले जाते हैं विद्याले आते हैं जिन पर सिच्चकों को ध्यान देने की अवशक्ता होती है तो आपका 25 पहला सही हो जाएगा A और R दोनों सत्य हैं और R A की सही व्याख्या है आपका 26 कोश्चन आया था आपका 27 कोश्चन आया था मिस्कंसेप्शन अमंग चिल्डरन आर बच्चों में होती है भांतिया तो आपका 27 कोश्चन तीसरा सही हो जाएगा प्राकृतिक आपका 28 कोश्चन आया था एक चात्र जो सीख्यू वी आ सहायता का अन्भव कर रहा है की संभावना है तो आपका 28 कोश्चन फोर्ट करेक्ट हो जाएगा सीखने की गतिविदियों से पीछे हटना दोस्तों अगर आपको यी वीडियो अच्छे लगते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा आपका 29 कोश्चन आया था निम्न लिखित में से कौन आंत्रिक प्रेडा का उधारण है तो आपका 29 का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा रुच्च के कारण एक नई भासा सीखना आपका 30 कोश्चन आया था विच आपदा फॉलोविंग इस एन इंवार्मेंटल फेक्टर विच इंपेक्ट लर्णिंग निम्न लिखित में से कौन सा एक पर्या वरणी कारत है जो सीखने को प्रभावित करता है तो आपका 30 कोश्चन फॉर्थ करेक्ट हो जाएगा